नमस्ते, मैं सुमन शर्मा, मैंने अपनी इस वीडियो में दोसे के साथ खाने वाली आलू की सूखी सबजी बनाने की विदी बताई है, इस आलू की सूखी सबजी में मैंने हींक को ऑप्शनल रखा है, उमीद है मेरी इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिलेगा, पसंद पर लाइक का बटन प्रेस करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, थन्यवाद, दोसे के साथ खाने वाली आलू की सूखी सबजी बनाने के लिए मुझे चहनी आलू, यह मैंने उबले हुए आलू लिये है, वन टीस्पून मैंने नमक लिया है, दो हरी मिर्च लिया है, थ और वन टेबल स्पून मैंने तेल लिया है, तेल होई भी ले सकते हैं, जो भी आप खाते हैं, आप सबसे पहले हम तेल डालेंगे, मैंने यह वन टेबल स्पून तेल डाला, थोड़े से मैंने सर्सों के दाने डालें, तेल गर्म हो जाने के बाद, सर्सों के दाने बुन जाने के बाद, मैं प्यास डालूँगी, प्यास ब्राउन हो गया है, प्यास ब्राउन हो जाने के बाद, मैं इसमें आलू डालूँगी, आलू हम खोड कर डालेंगे, हाथ से, जालूँगी, शालूँगी, आलू हम जाने के दाना के दाने केटूपी, जालू हम धिता सब। इह से, बार, शुखा पिशा मुड़निय डाल दिया, 1-2 तीश्पून मेंने लाल मिर्च डाली, 1 तीश्पून मेंने नमग डाली, और दो मैंने हरी मिर्च काट रखी है बारी ये भी डाल दी अब हम इन सब को मिला लेंगे ये आलू की सूखी सब्जी हमारी त्यार हो गई है हम गयास बंग कर देंगे ये डोसे के साथ खाने वाली आलू की सूखी सब्जी त्यार है अब हुआ कर देंगे